हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में हम डिस्कस करेंगे इंडियन एक्सप्रेस न्यूज़पेपर की कॉन्टेक्चुअल वोकेबलरी। और कॉन्टेक्चुअल वोकेबलरी और एब्सोल्यूट वोकेबलरी क्या होती है ये मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, एब्सोल्यूट वोकेबलरी का मतलब होता है कि जब आप उस वर्ड का डिक्शनरी मीनिंग एब्सोल्यूट सेंस में जब आप समझने की कोशिश करते हैं, that is called absolute vocabulary. और कॉन्टेक्चुअल वोकेबलरी जब उस वर्ड को किसी सेंटेंस में रख के आप ये देखते हैं कि इस पर्टिकुलर सेंटेंस में इस पर्टिकुलर वर्ड का क्या मीनिंग निकल रहा है, वो होती है कॉन्टेक्चुअल वोकेबलरी। क्योंकि इंग्लिश लैंग्वेज में क्या होता है कि एक ही वर्ड के कई सारे मीनिंग्स हो सक हो सकते हैं। और ये जो एलिमेंट है इंग्लिश लैंग्वेज का कि जिसमें एक ही वर्ड के कई सारे मीनिंग्स हो सकते हैं, यही एक ऐसी चीज़ है जो इंग्लिश लैंग्वेज को बहुत ज़्यादा ट्रिकी और टफ बना देता है। ठीक है, तो कॉन्टेक्चुअल वोकेबलरी की नॉलेज होना आपको बहुत ज़रूरी है। और इसमें मैंने इंडियन एक्सप्रेस का एक आर्टिकल लिया है और इसको हम डिस्कस करेंगे, इसको मैं पूरा एक्सप्लेन करूंगा और इसके थ्रू आप काफ़ी सारी चीज़ें सीख सकते हैं, ना केवल बैंकिंग एग्जाम्स के लिए बल्कि दूसरे सभी एग्जाम्स के लिए भी। जैसे किसी किसी पैराग्राफ को पढ़ना कैसे है, उसको कॉम्प्रीहेंड कैसे करना है, जो कॉन्टेक्चुअल वर्ड्स हैं उनका मीनिंग कैसे निकालना है, तो काफ़ी सारी चीज़ें इसके थ्रू आपको सीखने को मिलेंगी। और इंग्लिश का जो डर होता है, फियर ऑफ इंग्लिश जो है, वो निश्चित रूप से आपका दूर दूर भागेगा इस तरह के पैसेज को करने से। तो इसमें आप देख सकते हैं, ये एक यहाँ पर एक आर्टिकल लिखा है, common sentiments how government going to use money. और यहाँ पर मैंने वर्ड मीनिंग्स वर्ड मीनिंग्स सारे लिखे हैं, इनको आप देख सकते हैं। तो इनको मैं अभी आपको एक्सप्लेन करूँगा। और यहाँ से यदि आप पढ़ें तो इसको आपको सारा ये समझ में आएगा आपको। देखिए, यहाँ से पढ़ते हैं, Money is pouring into the Chief Minister's Distress Relief Fund from across the world. जैसा कि आपको पता होगा कि केरला में फ्लड आया हुआ है और पूरे वर्ल्ड में उसके बारे में चर्चा हो रही है और सारे लोग अपना डोनेशन दे रहे हैं, कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, हेल्प कर रहे हैं। तो उस बारे में है ये पूरा। और इसमें लिखा है कि money is pouring into the Chief Minister's Distress Relief Fund. Distress क्या होता है? डिस्ट्रेस जब आपको बहुत ज़्यादा दुख होता है, सौरो होता है, चिंता फिक्र होती है, दैट सिचुएशन और that that thing is called distress. तो चीफ मिनिस्टर, केरला के जो चीफ मिनिस्टर हैं, उन्होंने एक chief minister's distress relief fund बनाया है और उसमें सारे लोग uh, पैसा कंट्रीब्यूट कर रहे हैं और कर सकते हैं लोगों की हेल्प करने के लिए। फ्रॉम अक्रॉस द वर्ल्ड मतलब सारे संसार से उसमें डोनेशंस आ रहे हैं, कंट्रीब्यूशंस आ रहे हैं। पोरिंग इनटू का मतलब होता है कि फ्लोइंग इनटू।
उनका जो अकाउंट है, उनका जो बैंक अकाउंट है, उसमें लोग कंट्रीब्यूट कर रहे हैं और पैसा उसमें फ्लो हो रहा है। पोरिंग इनटू मतलब उसमें फ्लो हो रहा है। हालांकि पोर का मतलब होता है कि एक चीज़ को एक पॉट से दूसरे पॉट में उड़ेलना, जैसे हम पानी को एक ग्लास से दूसरे ग्लास में उड़ेलते हैं, दैट इज कॉल्ड पोरिंग। लेकिन यहाँ पर फिगरेटिव सेंस में पोरिंग वर्ड यूज हो रहा है, फिगरेटिव सेंस में यहाँ पर पोरिंग वर्ड यूज हो रहा है और यहाँ पर उसका मतलब ये निकल रहा है कि हालांकि आप मनी को पानी की तरह उड़ेल नहीं सकते, लिटरल इसका मीनिंग ये है कि आप, आप जब पानी को एक, एक ऑब्जेक्ट से दूसरे ऑब्जेक्ट में उड़ेलते हैं, दैट इज कॉल्ड पोरिंग। लेकिन यहाँ पर आप फिगरेटिव सेंस में यूज कर रहे हैं, not in the literal sense. तो पोरिंग का मतलब यहाँ पर यह है कि मनी जो है वो फ्लो हो रहा है उनके अकाउंट में दूसरी जगह से। तो अब आपको थोड़ा सा समझ में आया होगा कि कॉन्टेक्चुअल वोकेबलरी जो होती है वो क्या होती है, ठीक है। तो इसको हम पढ़ते हैं आगे। The CM's salary challenge urging people, CM का एक सैलरी चैलेंज के नाम से एक उन्होंने कुछ कॉन्टेस्ट बना दिया है, ठीक है, जिसमें वो लोगों से बोल रहे हैं कि आप एक महीने की सैलरी इसमें कंट्रीब्यूट कर सकते हैं इस फंड में। तो उसको, उसको नाम दिया गया है सैलरी चैलेंज। द सीएम्स, और ये चीज़ सीएम ने इनिशिएट की है इसलिए यहाँ पर अपोस्ट्रोफी एस लगा है, तो इसको हम बोल रहे हैं the CM's salary challenge urging people. जब हम अर्ज करते हैं लोगों से तो इसका मतलब है कि we are advising them very strongly, ठीक है, we are requesting them very strongly, that is the meaning of urging. The CM's salary challenge urging people to contribute a month salary for the flood victims has touched a chord among the global Malayali community. देखिए सेंटेंस का मतलब क्या है कि उन्होंने जो अर्ज किया है, लोगों से रिक्वेस्ट किया किया है कि आप एक महीने की सैलरी इस फ्लड, इस, इस फंड में आप दीजिए, जो कि फ्लड विक्टिम्स के काम में आएगी। फ्लड विक्टिम्स का मतलब, विक्टिम्स का मतलब होता है जिनके ऊपर कोई इंजरी हुई है या वो हर्ट हुए हैं या उनके साथ कोई घटना या दुर्घटना हुई है, दे आर कॉल्ड विक्टिम्स, ठीक है। तो has touched a chord among the global Malayali community. Touched a chord का मतलब क्या है, जैसे मैंने यहाँ पर राइट हैंड साइड में आप देख सकते हैं, cause someone to feel sympathy, मतलब किसी को, किसी को किसी के ऊपर सिंपैथी आना या दर्द आना या दुख होना किसी, किसी व्यक्ति की सिचुएशन देख के, तो उसको हम बोलते हैं टच्ड ए कॉर्ड, एक इडियम है, ठीक है। यहाँ पर हम ये कॉन्टेक्चुअल वोकेबलरी की स्टडी कर रहे हैं। और उसके बाद लिखा है however the common sentiment that is emerging, मतलब जो कॉमन सेंटीमेंट है लोगों के बीच में जो कि उभर के आ रहे हैं, जो इमर्ज हो रहे हैं, and one that finds resonance across the board. Across the board का मतलब होता है जो सभी जगह, अक्रॉस द बोर्ड यदि कोई चीज होती है तो it means that it applies to all people concern, ठीक है, सारे लोगों पर वो चीज अप्लाई होती है। जैसे यदि मैं बोलूं कि across the board salary hike, across the board salary hike का मतलब होगा कि सारे लोगों की सैलरी बढ़ना, चाहे वो प्योन हो, चाहे वो असिस्टेंट मैनेजर हो, चाहे मैनेजर हो, चाहे जीएम हो, चाहे डायरेक्टर हो। अक्रॉस द बोर्ड का मतलब होता है कि सभी जगह उस चीज को अप्लाई आपको करना है।
However, the common sentiment that is emerging and one that finds resonance across the board is that the government should be equally transparent. Resonance का मतलब है एक ऐसी, एक ऐसी गूंज लोगों के, एक ऐसी गूंज, अ, मार्केट में है, या इस सिचुएशन से संबंधित एक ऐसी गूंज या ऐसी आवाज़ या ऐसी साउंड मार्केट में है, एक ऐसा सेंटीमेंट मार्केट में है जिसमें लोग ये बोल रहे हैं कि, आ, आ, government should be equally transparent about how the money is getting utilised. मतलब गवर्नमेंट को इस फंड के बारे में ट्रांसपेरेंट होना चाहिए, इस मनी को किस तरीके से यूज़ किया जा रहा है। ऐसा ना हो कि लोग अपनी, अपनी गाड़ी कमाई का, अपनी कड़ी मेहनत का पैसा इस फंड में दे दें और उसको अलग गवर्नमेंट मिसयूज़ करे या अलग तरीके से यूज़ की, यूज़ करे या गलत तरीके से यूज़ करे। तो ये सेंटीमेंट बड़ा स्ट्रांग है इस समय मार्केट में कि लोग जो फंड दे रहे हैं, कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, that fund should not be misused, it should be properly utilised and, uh, it should, it should properly go to the people that, uh, the people that need this money. Okay, तो ये जो सेंटीमेंट है, ये जो रेजोनेंस है, ये भी काफ़ी स्ट्रांग है इस समय सिचुएशन में। तो ये इसका मतलब है। इस पूरे पैरा को आपने पढ़ा, ठीक है, इसको मुझे उम्मीद है कि आपको ये सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। अब इससे संबंधित कोई भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, पूछा जाता है, तो आप इसको आराम से आप सॉल्व कर सकते हैं। अब यहां पर हम पढ़ते हैं, this demand for accountability is getting stronger by the hour and many have openly started posting this on the social media, saying they are willing to donate a month's salary provided the state government builds into the system a number of credibility parameters. देखिए, this is a typical banking sentence. Banking में जो सेंटेंस आते हैं, whether it's cloze test or parajumble or new pattern question, sentences are quite lengthy and tricky. ठीक है, अब देखिए इसमें कितने सारे सेंटेंस, एक पैराग्राफ में एक सेंटेंस को लिखा गया है। यदि आप यहां से स्टार्ट करें तो इस एक पैराग्राफ में यहां तक, अ, यहां तक पैरामीटर्स तक एक सेंटेंस को बोला गया है। दिस डिमांड फॉर अकाउंटेबिलिटी, मतलब लोग डिमांड कर रहे हैं कि इस फंड के प्रति अकाउंटेबिलिटी क्रिएट की जाए, ठीक है, एक अकाउंट मेंटेन किया जाए, अकाउंटेबिलिटी क्रिएट की जाए और उसमें सारी चीज़ें लिखी जाएं कि कितना पैसा आ रहा है, कितना पैसा जा रहा है और कितना पैसा कहाँ कहाँ जा रहा है, प्रॉपरली यूटिलाइज हो रहा है कि नहीं। और अकाउंटेबिलिटी क्रिएट की जाए, लोगों को उसके लिए रिस्पॉन्सिबल बनाया, बनाया जाए, जो अथॉरिटीज़ हैं, जो ऑफिशियल्स हैं, जो इस फंड को यूज़ करेंगे उनको अकाउंटेबल बनाया जाए। ऐसा नहीं हो कि पैसा उनकी जेब में चला जाए, जो कि जो, जो पैसा लोगों की मदद के लिए था वो उनकी जेब में चला जाए। So that is the meaning of accountability, के लोगों को अकाउंटेबल बनाया जाए उस फंड के प्रति।
This demand for accountability is getting stronger. ये, ये जो डिमांड है ये स्ट्रांग होती जा रही है। By the hour, by the hour का मतलब है कि पर आवर बेसिस पर ये जो डिमांड है अकाउंटेबिलिटी की ये स्ट्रांग होती जा रही है। And many have openly stated, और काफ़ी लोगों ने स्टेट किया है कि हम ठीक है, हम पैसा देने को तैयार हैं, एक महीने की सैलरी हम इस फंड में देंगे, लेकिन गवर्नमेंट को क्रेडिबिलिटी पैरामीटर्स आप अपने बनाने होंगे। क्रेडिबिलिटी पैरामीटर्स मतलब उनको, उनको एक ट्रस्ट क्रिएट करना पड़ेगा ताकि लोग उस पर विश्वास कर सकें कि ये पैसा जो यूज़ होगा ये गलत तरीके से यूज़ नहीं होगा। ठीक है, तो ये इसका मतलब है। और यहाँ तक मैंने पढ़ा है, यहाँ से इसको पढ़ के फिर से हम देखते हैं। There should be a scientific, scientifically designed, uh, score board with proper budgets on the various, uh, projects prepared by the various department and expert. Every detail should be put up on the portal. एक इसके लिए आप पोर्टल बना सकते हैं, एक वेब पोर्टल बना सकते हैं, वहाँ पर सारी चीज़ों को रख सकते हैं, वहाँ पर सारा डिटेल रख सकते हैं कि कहाँ से कितना फंड आ रहा है और किस तरीके से वो यूटिलाइज हो रहा है। ठीक है, तो every detail should be put up on the portal. हर सारी चीज़ को पोर्टल पर डालना चाहिए, वहाँ पर प्रेजेंट करना चाहिए। पुट अप का ये मतलब है। Including e tendering process, e tendering जो इलेक्ट्रॉनिक तरीके से टेंडरिंग होती है उसको भी वहाँ पर वो डाल सकते हैं। Who has won the ten, who has won the tender and what price. There should also be timeline for the execution of the projects. जो प्रोजेक्ट्स हैं उसकी एक टाइमलाइन डिसाइड होनी चाहिए। Said Vivek Govind, partner Verma and Verma. According to C J George, M D, Geojit Financial Services, the donation portal of, uh, Chief Minister, uh, Chief Minister Distress Relief Fund gives daily update on the funds collected. जितना फंड कलेक्ट हो रहा है उसके बारे में डेली अपडेट पोर्टल पे आना चाहिए। Similarly, it should also provide the details of the fund utilization so that the entire process doesn't create a controversy later. मतलब पोर्टल पे इतनी ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए कहाँ से कितना फंड आ रहा है, कहाँ पर कितना फंड जा रहा है, ताकि बाद में कोई कंट्रोवर्सी, कोई डिस्प्यूट क्रिएट ना हो। The CM's appeal to contribute a month salary is getting a good response. CM की जो अपील है लोगों से कंट्रीब्यूट करने की, किस फंड में पैसा दिया जाए, वो उसको एक अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है। यहां से आप देख सकते हैं, the CM's appeal to contribute a month salary is getting a good response. If, if the website also shows the detail of where the money is spent. यदि वेबसाइट ये भी बताती है कि ये पैसा कहाँ पर खर्च किया जा रहा है, यदि एक लाख रुपए आए तो इस एक लाख रुपए में से, अ, दस दस हज़ार रुपए खर्च हुए या कहीं कहीं पर कुछ अलग-अलग अमाउंट खर्च हुआ, तो अलग-अलग अमाउंट कहाँ कहाँ किस किस अकाउंट में खर्च हुआ वो वहाँ पर पूरा डिटेल में एक्सप्लेन होना चाहिए। It will inspire more people to contribute to the flood relief fund. यदि ट्रांसपेरेंसी रहेगी, यदि ऑनेस्टी रहेगी, यदि लोगों को पता होगा कि हमने इतना फंड दिया है और हमारा फंड गलत हाथों में नहीं जा रहा है, तो लोग डेफिनेटली इंस्पायर होंगे और ज़्यादा से ज़्यादा फंड उसमें कंट्रीब्यूट करेंगे।
He said there is every chance the people who contributed their 1 month salary start asking questions after 1 year. जो लोग 1 मंथ की सैलरी दे रहे हैं वो एक साल के बाद क्वेश्चंस कर सकते हैं कि हमारा पैसा आपने कैसे यूज किया, हमारा पैसा कहाँ गया, गलत हाथों में गया, सही हाथों में गया, कहाँ गया, ये हमें बताइए। तो चीफ मिनिस्टर केरला के ये बोल रहे हैं कि इस तरह के क्वेश्चंस जो कंट्रीब्यूटर्स हैं वो कर सकते हैं एक साल बाद, इसलिए सारे डिटेल्स इसमें ट्रांसपेरेंट होने चाहिए। तो इस तरीके से आपको कॉन्टेक्चुअल वोकेबलरी को सीखना है और इस तरीके से न्यूज़पेपर को पढ़ना है। न्यूज़पेपर को, आ, कौन सा न्यूज़पेपर पढ़ना है, कितना पढ़ना है, इसके रिगार्डिंग मैं एक स्ट्रेटजी, आ, बनाऊंगा और आपके साथ शेयर करूंगा। और सारे सब्जेक्ट की मैं स्ट्रेटजी बना रहा हूं, वो आपके साथ मैं जल्दी ही शेयर करूंगा। और कुछ रीजंस भी मैं आपको बताऊंगा कि बैंकिंग एस्पिरेंट्स बैंकिंग एग्जाम्स में फेल क्यों हो जाते हैं, उनका फेल होने का मेन रीज़न क्या है, वो क्या चीज़ नहीं करते जिसकी वजह से फेल हो जाते हैं और क्या चीज़ वो गलत तरीके से करते हैं। तो ये सारी चीज़ें भी मैं आपके साथ वीडियो के फॉर्म में जल्दी ही शेयर करूंगा। और वीडियो क्लासेस जो इस कोर्स में आपको दी जा रही हैं उसका भी एक शेड्यूल बना के मैं आपके साथ शेयर करूंगा ताकि आपको पता हो कि किस दिन कौन सी क्लास आएगी। ठीक है, मैंने वीक वाइज एक प्लान एक बनाया है कि इस वीक में इस तरह के क्लास, इस तरह से क्लासेस आएंगी, वीक 2 में इस तरह से क्लासेस आएंगी, वीक 3 में इस तरह से क्लासेस आएंगी और वीक 4 में इस तरह से क्लासेस आएंगी, ताकि आपको सारे टॉपिक और सारे, सारे टॉपिक्स की एक अच्छी नॉलेज हो और वैरायटी के साथ सारे टॉपिक आपके कवर हों। पोरिंग इनटू का क्या मतलब है? Pouring into means flowing into something. ठीक है, डिस्ट्रेस आप यहां पर देख सकते हैं, एक्सट्रीम एंग्जाइटी, सॉरो और पेन। ठीक है, अक्रॉस द वर्ल्ड मतलब सारे संसार में। अर्जिंग मतलब टू स्ट्रांगली एडवाइस और request something. Contribute means to pay something. Victim means a person harmed, injured और killed as a result of a crime. ठीक है, और यहां पर आप देख सकते हैं touched, touched a chord means cause someone to feel sympathy, किसी के दिल में दर्द उठना, किसी के दिल में सिंपैथी जागना, उसको हम बोलते हैं टच्ड अ कॉर्ड। ग्लोबल का मतलब होता है यूनिवर्सल, इमर्जिंग का अर्थ होता है अराइजिंग, रेजोनेंस साउंड या वॉइस, लेकिन ये अलग सेंसेस में भी कभी-कभी मैचिंग के सेंस में भी ये यूज करता है कि कोई चीज किसी चीज से मैच हो रही है। अक्रॉस द बोर्ड मतलब applying to all. Transparent means honest and fair. Utilized means used properly, not misused but, but used. Accountability means responsibility by the hour means per hour और पर आवरली बेसिस। प्रोवाइडेड का क्या अर्थ है? प्रोवाइडेड का अर्थ है the, on the condition, on the particular condition, किसी शर्त पर। ठीक है, प्रोवाइडेड का अर्थ होता है इस शर्त, इस शर्त पर। और क्रेडिबिलिटी पैरामीटर का अर्थ होता है ट्रस्ट, ट्रस्ट से रिलेटेड जो पैरामीटर्स हैं। पुटअप का मतलब है प्रेजेंट और कंट्रीब्यूशन, कंट्रोवर्सी का अर्थ है डिस्प्यूट। तो इस तरीके से कॉन्टेक्चुअल वोकेबलरी को आपको स्टडी करना है, so that you can study, so that you can, you can solve parajumble, cloze test, new pattern question और RC in your banking exams.
तो इस वीडियो क्लास के बारे में ग्रुप में अपना फीडबैक मुझे ज़रूर देना ताकि मुझे आइडिया हो कि क्या चीज़ आपको समझ में आ रही है और किस तरीके से आप, आपकी प्रोग्रेस हो रही है, किस तरीके से आपकी, आप, आपकी प्रोग्रेस को मैं ट्रैक कर सकूँ। ये अपना फीडबैक देखिए, फीडबैक जितने से ज़्यादा से ज़्यादा आप देंगे उतना मेरे लिए अच्छा रहेगा, उतना मैं एनालाइज कर पाऊँगा और उतना अच्छा और रिलीवेंट कंटेंट मैं आपको बैंकिंग एग्जाम्स के लिए दे पाऊँगा और जिसकी मदद से आपको सफलता मिलेगी। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही। अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.